हेलो स्टुडेंट्स मैं डाक्टर तुल सिंगल ऑथर एंड मेंटर इस वीडियो में आपको बहुत ही इंपोर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूं जो की जेई 2020 में आपकी बहुत हैल्प करेगी जैसा कि हम सब जानते हैं कि अधिकतर बच्चे जेई मेंस में लगबग 70-80% बच्चे कोई कोचिंग नहीं करते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके लिए NCRT कितनी मददगार सावित होगी और आपको NCRT को किस प्रकार से सही यूटिलाइज करना है जिससे कि आपको जेई मेंस में बहुत मदद मिल सके तो बच्चो आपको चाहे आप केमिस्ट्री में फेजिक्स में य 50% पेपर जो होता है वो थियोरी बेस्ट होता है और अगर आप देखेंगे जे मेंस के पुराने पेपर तो ज्यादतर थियोरी NCRT बेस्ट आती है तो अगर आप NCRT की थियोरी को अच्छे से पढ़ पाते हो तो 50% केमिस्ट्री के अंदर आप कोश्चन कर पाऊगे अब हम बात करते हैं बच्चों Physics की Physics में NCRT उतनी इफेक्टिव नहीं होती चोकि Physics का पेपर लॉजीकल होता है थेोरेटिकल नहीं होता Physics का पेपर लॉजीकल होता है बट फिर भी कुछ चैप्टर्स में जिसे Communication, Waves यहां NCRT अपने आप में एक बड़ा रोल प्ले करेगी ऐसा हमन एक सवाल का अपने आप में एक बहुत महत होता है अगर आपको सिर्फ NCRT पढ़ने से 3-4 सवाल मिलते हैं तो मुझे लगता है कि आपको NCRT पढ़नी ही चाहिए मैस में भी आपको NCRT देख लेनी है तो आपको थियोरी के लिए NCRT एक बार ज़रूर पढ़ दी है अब यहां आपको ध्यान क्या रखना है जब आप NCRT पढ़ने तो जो NCRT के important point है जैसे definition तो आएंगी नहीं जैई में तो NCRT की important lines, formula आपको short notes में बनाने यह बहुत important है मैंने last year देखा था काफी सारे बच्चे जो जैई में में निकले वो अपने क्या करते हैं 500 page के notes को बाद में 50 page के notes बना लेते हैं जिन चीजों को भूल रहे हैं उनको note करते हैं यह बहुत important चीज़ है यह आपको करना है इसके habit आपको डाल नहीं है अब जो सबसे important part हम आपको बता रहे हैं थियोरी से आप 2-3 question NCRT से हर subject में उटा लेंगे जहादर बच्चे यह सोचते हैं कि NCRT की जो excise हैं या inbox excise हैं या जो NCRT के sold examples हैं उनको छोड़ देते हैं school में भी यहां मैंने यह देखा है बच्चों chemistry में especially और physics में NCRT के sold examples directly नहीं तो indirectly उनके जैसे ही question जरूर आते हैं हर subject में you are going to get 2-3 question आपको जरूर मिलेंगे तो यह भी आपके लिए बहुत जरूरी है कि NCRT के sold examples को inbox excises को और आप जो पीछे textbook excise NCRT को उनको जरूर कवर करें NCRT की test book excise से भी आपको करनी है इससे देखें दो benefit आपको बहुत जबरदस्ट मिलने वाले हैं अगर आप NCRT की preparation अप कर रहे हैं तो जो बच्चे 12 दे रहे हैं इस बार उनके लिए तो यह जबरदस्ट benefit होगा चुकि बोर्ड तो NCRT से बाहर जाएगा ने तो अगर एक महिने में आप NCRT की सारी exercises in box, test exercise और sold example देख लेंगे तो यकीन मानिए, बोर्ड में तो आप 95 प्लस लाएंगे, साथ-साथ आप J-Mains में भी अच्छा कर पाएगे तो आपको NCRT को सही तरीके से कैसे पढ़ना, मैंने आपको बताया कोशिश कीजिए, हर subject में एक दिन में एक chapter आप जरूर complete करते चले NCRT का अब जब आप NCRT cover up करें, तो एक NCRT की book आती है, NCRT exemplar आप में से बहुत सारे बच्चों के पास भी होगी, उस में से काफी सारे direct questions J-Mains में आते हैं बच्चों, तो NCRT को आपको बिल्कुल ignore नहीं करना है NCRT की theory को पढ़ें, उसके important points की आप अपने short notes में convert करें Inbox exercises और Stored exercises को भी आप जरूर देखें अच्छे से, क्योंकि उनसे related questions जरूर आते हैं जैसे मैं आपको एक example दे रहा हूँ, 2018-2016, chemistry में solution chapter से direct question NCRT का था जो J-Mains में आया, last year gases state का question direct NCRT से था, तो आप NCRT को ignore नहीं कर सकते अगर आप NCRT को अच्छे से करके जाएंगे, तो आप 60-70% paper अराम से attempt कर सकते हैं जब बात आएगी बच्चो logical questions की, तो वहाँ ये देखा जाता है कि आपको concept कितने अच्छे से clear हैं अगर आपके concepts clear हैं, तो आप logical questions कर पाएंगे कई बच्चों के दिमाग में एक बित होता है, कि सर पेपर बहुत बारी आता है देखें, 30-40% paper easy होता है, बलके मैं इसको कहूँगा 20% paper easy आएगा बच्चो उसके लिए NCRT more than enough है अगला जो paper होता है, main part होता है, moderate part paper का 50% moderate होता है, वहाँ आपने NCRT के concepts को कितने अच्छे से cover कर रखा है, वो role play करेगा केवल 20-30% paper tough होता है, उसके लिए मैं आपको कह रहा हूँ के NCRT के inbox, NCRT के exercises और NCRT exemplar को आप देख लें, उसमें से भी आप कर पाएंगे I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा, और अगले वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ के आपको कैसे previous year papers और mock test का सही धंग से उप्योग करना है मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अच्छे से अभी से पूरे मन से 30 दिन NCRT का यूज करके अपनी तयारी में लग जाओगे